एक मां अपने तीन बेटे को मार देती है, एक भतीजे को मार देती है और पति को मार देती है। और वजह जानकर आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि इस मां का जो टीवी स्क्रीन पे आप जो फोटो देख रहे हैं, इस मां का नाम है संतोष शर्मा उर्फ संध्या और इसका जो बॉयफ्रेंड है उसका नाम है हनुमान। ये पूरी कहानी हनुमान और संतोष शर्मा की है और इन्हीं दोनों के नाजायज रिश्ते की वजह से ये पांच हत्या हुई। संतोष शर्मा जो है, इसे जो है ऐसो आराम में रहना पसंद था, लेकिन संतोष शर्मा का जो पति था बनवारी लाल शर्मा, वो कोई बहुत बड़ा छोटा मोटा नौकरी करता था और एक परिवार को, परिवार में जितने पैसे की जरूरत होती है उतना वो जरूर कमा लेता था। लेकिन संतोष शर्मा उर्फ संध्या को ऐसो आराम में रहना था, उसे बहुत पैसा चाहिए था। संतोष शर्मा और बनवारी लाल शर्मा की शादी 1999 में हुई थी और 1999 से ये दोनों साथ रह रहे थे। इस बीच तीन बेटे होते हैं उनके। तीनों बेटे का नाम और उम्र कुछ इस तरह से है। सबसे बड़ा बेटा, उसका नाम मोहित, उसकी उम्र 17 साल। दूसरा बेटा हैप्पी, उसकी उम्र 15 साल। तीसरा बेटा अज्जू, उसकी उम्र 12 साल। ये तीन उस मां के, उस हत्यारी मां के सगे बेटे और एक भतीजा जिसका नाम निक्की और उसकी उम्र 10 साल। पति बनवारी लाल शर्मा जिसकी उम्र 45 साल थी। इन सब की हत्या संतोष शर्मा, उसका बॉयफ्रेंड हनुमान और हनुमान का दो दोस्त, यानी इन तीन लोगों ने मिलकर के संतोष शर्मा के सामने उसके पति को, उसके बच्चे को काटता रहा और वो मां खड़ी होकर के देखती रही। दोस्तों, ये घटना राजस्थान के अलवर जिले की है और 2017 में ये निर्मम हत्या हुई थी। ये हत्या उसने किस तरह से की और क्यों की? एक्चुअल में जब ये ताइक्वांडो क्लासेस चलाने लगी तो वहां पे बहुत सारे बच्चे आते थे जिसको ये जो संतोष शर्मा है ट्रेनिंग देती थी। और ट्रेनिंग देने के बाद जो है ऐसा होता है कि जब बच्चों को ट्रेनिंग दिया जाता है तो उसको अलग-अलग जगहों पे कंपटीशन वगैरह के लिए दूसरे शहर लेके जाना होता है। तो उसी तरह से संतोष शर्मा भी जो है उन बच्चों को लेकर के दूसरे शहर में कंपटीशन के लिए लेकर के जाती थी। संतोष शर्मा ताइक्वांडो में जो बच्चों को ट्रेनिंग देती थी उनको लेकर के कंपटीशन के लिए अलग-अलग शहर जाने लगी।
इसी तरह के एक टूर्नामेंट के दौरान जो है उसकी मुलाकात हनुमान से हुई। हनुमान सीकर के ही एक दोस्त के साथ बीपीईडी की ट्रेनिंग ले रहा था। संतोष और हनुमान की मुलाकात होती है, बातचीत होती है और बातचीत होते होते ये मुलाकात प्रेम प्रसंग में चली जाती है, यानी दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं। अगर संतोष शर्मा और हनुमान के उम्र की बात करें तो दोनों के उम्र में 10 साल का गैप था, यानी हनुमान संतोष शर्मा से 10 साल छोटा था, लेकिन दोनों को इश्क हो गया। इश्क होने के बाद ये लोग अक्सर मिलते जुलते रहे। ये सिलसिला करीबन दो ढाई साल चला। कई बार हनुमान जो है मालाखेड़ा गुजकी, जो अलवर के आसपास का ही इलाका है, वहां अपने एक दोस्त के यहाँ संतोष को लेकर के जाया करता था और वहीं उसकी प्यार मोहब्बत का जो प्रकरण है वो चलता था। इसी जगह पे हनुमान के दोस्त कपिल और दीपक की मुलाकात संतोष से होती है। तो यानी हनुमान और हनुमान का ये दोस्त कपिल और दीपक, यही तीनों लोगों ने मिलकर के ये हत्या को अंजाम दिया था। हत्या की वजह की बात करूं तो संतोष शर्मा के पति और मोहित को जो है इस बात की जानकारी हो गई थी कि संतोष शर्मा का कुछ ना कुछ चक्कर चल रहा है। इसी वजह से बनवारी लाल शर्मा, जो संतोष शर्मा का पति है, उसने संतोष शर्मा से कहा, बच्चों को लेकर के कंपटीशन के लिए अब तुम दूसरी जगह नहीं जाओगी, तुमको जो भी करना है वो यहाँ ही करो। और इस बात का, इस बात से जो है मोहित भी सहमत था और मोहित भी यही चाहता था कि उसकी माँ संतोष शर्मा दूसरी जगह ना जाए, जो भी ट्रेनिंग करना है वो यहाँ ही ट्रेनिंग करे, कंपटीशन के लिए बच्चों को लेकर के बाहर नहीं जाए। लेकिन संतोष शर्मा जो है अलग-अलग बहाने दे रही थी कि बच्चों को अगर ट्रेनिंग देते हैं तो उसको जो है बाहर लेकर के जाना ही पड़ेगा, नहीं जाएंगे तो उसकी, उसका जो है कंपटीशन कैसे होगा, ये सारे एक्सक्यूजेज उसने दे, दे रही थी। लेकिन बनवारी लाल शर्मा और मोहित बिल्कुल नहीं चाहते थे कि संतोष शर्मा कंपटीशन के लिए दूसरी जगह जाए। कि जब ये रोक लग गया तो अब हनुमान और संतोष शर्मा एक दूसरे से मिलेंगे कैसे, तो ये एक बड़ा सवाल इन दोनों के बीच हो गया। और संतोष शर्मा को इस बात का एहसास हो गया था कि उसके पति बनवारी लाल शर्मा और उसके बड़े बेटे मोहित को उस पे शक हो गया है। अब ये चर्चा वो हनुमान से करती है, दोनों परेशान हो जाते हैं। जो है मोहित संतोष शर्मा के फोन पे भी नजर रखने लगा।
अब बात करना भी मुश्किल हो गया था। तो दोनों ने मिलकर के एक स्ट्रेटेजी ये बनाई कि दो नया सिम खरीदा गया। उस दो नए सिम को के का इस्तेमाल जो है संतोष शर्मा और हनुमान बातचीत के लिए करते थे। अब इन लोगों को था कि अब ये लोग मिले कैसे, संतोष शर्मा और हनुमान कहीं ना कहीं उनके आज़ादी पे रिस्ट्रिक्शन लग गया था कि वो अब मिले कैसे, इसलिए उन्होंने 2016 में ही बनवारी लाल शर्मा और मोहित की हत्या का प्लानिंग शुरू कर दिया। हत्या करने से पहले जो प्लानिंग थी वो ये थी कि जिस दिन हत्या होना था उस दिन हनुमान ने ढेर सारी नींद की गोलियाँ संध्या को लाके दी। संध्या ने नींद की गोलियों को सिलबट्टे पे पीस करके रायते में मिलाया, चटनी में मिलाया। जिस वक्त संतोष शर्मा सिलबट्टे पे नींद की गोलियाँ पीस रही थी तो उसकी छोटी बहन, संतोष शर्मा की छोटी बहन ने ये देख लिया। संतोष शर्मा की छोटी बहन ने जब इस बारे में संतोष शर्मा से पूछा तो उसने अपनी छोटी बहन को डांट के वहाँ से भगा दिया। खैर, रात हुई, रात में सबको खाना दिया गया, रायते और चटनी में तो ये मिला ही हुआ था, सबने खाना खाया, सिर्फ वो जो रायता और चटनी है वो संतोष शर्मा ने नहीं खाया। इवन उसने अपनी छोटी बहन को भी वो खिला दिया था। मारने की जो मंशा थी इनकी, वो मोहित को यानी अपने बड़े बेटे को और बनवारी लाल शर्मा को। लेकिन हुआ कुछ यूँ, जब रात में बनवारी लाल और उसके बच्चे सब सो गए, तब संतोष शर्मा ने अपने प्रेमी हनुमान को फोन करके बुलाया। हनुमान अपने दो दोस्तों के साथ संतोष शर्मा के घर पे पहुँचा और घर में एक कमरे में वो पाँचों सो रहे थे। हनुमान जैसे ही कमरे में जाता है, उसके दो दोस्त भी साथ में रहते हैं, इनके पास चाकू भी थी। और चाकू की बात अगर मैं करूँ तो इन लोगों ने बड़ा सा चाकू कुछ हजार बारह सौ रुपए का ऑनलाइन ऑर्डर दे करके इसी काम के लिए मंगाया था। इसके अलावा दो छोटे-छोटे चाकू अलग थे। तो जैसे ही वो अंदर घुसता है, सबसे पहले बनवारी शर्मा का गला रेत देता है और गला तो रेतता ही है, लेकिन उसके दो दोस्त गला रेतने के बावजूद भी उसके बॉडी पे चाकू मार रहे थे, मतलब अलग-अलग जगह पे, अलग-अलग हिस्से पे। अब इसको देख करके जैसे ही हुआ, फिर उसने मोहित को भी मारना शुरू कर दिया, गला काटा, मोहित को मार दिया, बनवारी लाल शर्मा को मार दिया। इसी दरमियान ये जो शोर शराबा, चीख में, चीख की जो आवाज आई, इसमें वो जो तीन बच्चे और सो रहे थे, यानी संतोष शर्मा का दो और बेटा और एक भतीजा जो सो रहा था, वो लोग भी जग जाते हैं और उसके साथ भी वही होता है, उसका भी गला रेत दिया जाता है और चाकू से वार किया जाता है। चंद मिनटों में ये लोग पांचों को मार देते हैं। मारने के बाद संतोष शर्मा ऊपर वाले कमरे में उसकी बहन रहती है, वहां जाके सो जाती है। हनुमान और उसका दो दोस्त, बनवारी लाल का ही स्कूटी था, उस स्कूटी से वो फरार हो जाता है। जाते वक्त जो है संतोष शर्मा हनुमान को तीन हजार रुपये भी देती है ट्रैवलिंग खर्च के लिए, कि ट्रेन से या बस से या रिक्शे से जाओगे तो उसके खर्च के लिए। और फरार होकर के ये लोग अपने अपने जगह पे पहुंच जाते हैं। संतोष शर्मा दो तीन घंटा ऊपर सोने के बाद फिर नीचे आती है और नीचे जिस कमरे में पांचों की लाश पड़ी हुई थी उस लाश के पास ही वो एक बगल में स्टूल पे बैठ जाती है और सुबह होने का इंतजार करने लगती है। जब सुबह होता है, छः पाँच छः बजे के आसपास जो है वो शोर मचाना शुरू करती है कि हमारे पति और बच्चों को किसी ने मार दिया, हमला कर दिया, हमारा तो सब कुछ लुट गया। इस तरह से एकदम वो जो एक बोलते हैं ना, एक एक्टर के जैसा एक्टिंग कर रही थी कि ये घटना रियल में ऐसा हुआ है, उसके गैर उसकी उसकी जानकारी में नहीं है, अचानक किसी ने आकर के हमला कर दिया और हमले में उसके पति और बच्चे की मौत हो गई। इसी तरह का वो एक्टिंग कर रही थी। पुलिस को गांव वाले सूचना देते हैं, पुलिस मौके पे पहुंचती है और जो पुलिस सबसे पहले मौके पे पहुंचती है वो वो दृश्य देख करके इतना परेशान हो जाती है कि बाद में उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया कि तीन चार दिन तक तो वो खाना नहीं खा पा रहे थे, कमरे में खून ही खून था और वो खून दरवाजे से बाहर तक आ रहा था, लाश अस्त व्यस्त थी, गला काटे जाने के अलावा अलग अलग जगहों पे जिस्म पे कई सारे चाकू के बार के निशान थे, यानी इसको एक ब्रूटल मर्डर, निर्मम हत्या आप कह सकते हैं, और वो रोंगटे खड़े कर देने वाला। हमने वो फोटोज देखे हैं, हमने वो वीडियोस देखे हैं, लेकिन हम आपको वो दिखा नहीं सकते क्योंकि आ, कुछ गाइडलाइन है, इस तरह के आ, सीन को हम नहीं दिखा सकते। लेकिन यकीन जानिए हमने जो वो फोटोज और वो सीन देखे हैं वो रोंगटे खड़े कर देने वाले हैं। ऐसा लगता है कि एक लाश दूसरे लाश से लिपटी पड़ी हुई है और अलग अलग जगह चाकू के निशान और खून से लथपथ पड़े हुए वो लोग। अब आप सोचो कि एक मां के सामने उसके बेटे, यानी बेटे, आप समझिए एक मां अपने बच्चों के लिए क्या नहीं कर गुजरती है, लेकिन एक मां के सामने उसके बच्चे की निर्मम हत्या हो रही थी और वो उसमें शामिल थी, वो उसके साथ खड़ी थी, सिर्फ इस वजह से कि उसका एक किसी हनुमान लड़ हनुमान नाम के लड़के से इश्क था, और वो इश्क नहीं आप कहेंगे, ये एक गंदा रिलेशन था, इलिसिट रिलेशनशिप ही इसको हम बोलेंगे, इसको हम कोई प्रेम संबंध नहीं बोलेंगे। क्योंकि संध्या संतोष शर्मा की शादी को सत्रह से अठारह साल हो गए थे, सत्रह साल की शादी, तीन बड़े बच्चे, वो माँ एक ऐसे बंदे से, एक लड़के से इश्क लड़ाती है, इलिसिट रिलेशनशिप रखती है, वो इलिसिट रिलेशनशिप कंटिन्यू रहे। अगर वो चाहती तो ये सब कुछ, जब बेटे और पति को शक हो गया था तो वहां पे ही ये सब कुछ खत्म कर देती थी, तो भी ये मामला आगे नहीं बढ़ता था। लेकिन उस इलिसिट रिलेशन को उसको कंटिन्यू रखना था और कंटिन्यू रखने की वजह से उसने पांच हत्या कर दी। और एक्टिंग कि मेरे पति को किसी ने मार दिया, मेरे इसको मार दिया, बच्चों को मार दिया, मैं क्या करूंगी, मैं अकेली हूं, ये सारे एक्टिंग उस औरत ने की। लोगों को लगा कि शायद ऐसा ही हुआ होगा। और इल-, इल्जाम किसने, किस पे लगा रही थी वो? अपने ससुराल वाले पे, यानी कि बनवारी लाल शर्मा के रिलेटिव पे ये इल्जाम लगा रही थी कि उन लोगों से जमीन जायदाद को लेकर के कुछ इशू था, उसीलिए उसने मार दिया। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। पुलिस को जब पुलिस जो है, आ, मो-, आ, सारे चीज को रिकवर करती है, आ, मोबाइल डेटा खला-, खंगालती है, टेक्निकल एविडेंस के आधार पे पता चलता है कि अच्छा, जब इंक्वायरी होती है, जब पुलिस जो है इसकी तफ्तीश करती है, तो इसका जो प्रेम प्रसंग है वो भी सामने आता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस बारे में पता था। तो जब पुलिस को ये बात पता चलती है तो पुलिस जो है फौरन समझ जाती है कि इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और पुलिस जो है संध्या, अ, संतोष शर्मा को कुछ ना कहते हुए पुलिस जो है मोबाइल डेटा के आधार पे पता करती है और पुलिस जो है किसी तरह से हनुमान के पास पहुंच जाती है। और हनुमान को जब पुलिस हिरासत में लेती है तो पूरी की पूरी पोल पट्टी खुल जाता है और पता चलता है कि ये सारी जो हत्या हुई है इसमें संतोष शर्मा ही इन्वॉल्व थी। किस तरह से ये हत्या हुई वो मैंने आपको बताया कि संतोष शर्मा, उसका प्रेमी हनुमान और उसके दो दोस्त, इन चारों ने मिलकर के, आ, इन पांचों की हत्या कर दी। एक मां से क्या आप ये उम्मीद कर सकते हैं, क्या कोई ये सोच सकता है कि एक मां अपने जवान बच्चे को, वो भी एक नहीं तीन तीन बच्चे को और पति को सिर्फ इसलिए मार दे कि उसको किसी और के साथ नाजायज संबंध में दिक्कत ना आए, उसका वो नाजायज संबंध कंटिन्यू रहे, इसलिए एक मां मार दे। मैंने तो सुना है कि मां अपने बच्चों के लिए अपने पति से लड़ जाती है, अपने बच्चों के लिए किसी को भी छोड़ सकती है। जब आपने बहुत सारे मामले में सुना होगा कि पति पत्नी का जब तलाक होता है तो सबसे ज्यादा कंसर्न जो किसी का रहता है वो माँ का रहता है। माँ बच्चों के लिए तड़पती रहती है कि नहीं, मैं अपने बच्चे को नहीं छोड़ सकती। बहुत सारी हमारे देश में महिलाएं अपने ससुराल में अगर लोगों का कुछ सुनती है, सुन के लेती है, तकलीफ बर्दाश्त करती है, या अपनी पति के तरफ से अगर उसके ऊपर कुछ जुल्म होता है उसको बर्दाश्त करती है, तो वो सब इसलिए बर्दाश्त करती चली जाती है क्योंकि उसके बच्चे होते हैं और वो ये सोचती है कि हम अलग हो जाएंगे, छोड़ देंगे तो बच्चों का भविष्य क्या होगा। तो माँ ऐसी होती है जो हर हाल में अपने बच्चे के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे सकती है, लेकिन उसकी हत्या नहीं कर सकती। लेकिन हम लोग कलयुग में जी रहे हैं, हत्या की वजह कितनी शर्मनाक है, एक इलिसिट रिलेशन, एक नाजायज संबंध, और उस नाजायज संबंध का जब पता चल जाता है उसके बावजूद भी आप सोचिए कि बनवारी लाल शर्मा और मोहित ने उस रिलेशन के बारे में उसको कुछ नहीं कहा। उसने सिर्फ ये कहा कि आप दूसरी जगह मत जाओ, बच्चों को लेकर के कंपटीशन के लिए नहीं जाओ, आपको जो करना है वो यहां करो। लेकिन ऐसो आराम, भोग विलासिता की जिंदगी संतोष शर्मा को चाहिए थी, उसके सामने, इस भोग विलासिता की जिंदगी के सामने उसे अपने तीन बच्चे, एक भतीजा और पति की जिंदगी कुछ भी नहीं निकली। अपनी भोग विलासिता के सामने संतोष शर्मा को अपने पति, अपने बच्चों, अपने भतीजों को मारने में कोई कहीं उसका दिल नहीं पसीजा और वो एक ड्रामा करती रही। दोस्तों, ये खबर अभी बताने की जरूरत इसलिए है कि 21 मार्च 2023 को माननीय अदालत ने हत्या में शामिल चारों को उम्र कैद की सजा दी है। हालांकि जो उम्र कैद की सजा दी है उससे जो है वकील संतुष्ट नहीं है। उनका कहना है कि ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में आता है और इसमें सजा जो है फांसी की होनी चाहिए और शायद इस मामले को ऊपरी अदालत में लेकर के जाया जा सकता है इन चारों के उम्र कैद को फांसी में तब्दील करने के लिए। तो ये तो खैर अदालत का मामला है, अदालत ने जो मुनासिब समझा उस हिसाब से अदालत ने सजा दी है, उम्र कैद की सजा दी है। लोग जब इस बारे में सुनते हैं तो लोग यही कहते हैं कि ये एक निर्मम हत्या है और ऐसे हत्यारों को फांसी की ही सजा मिलनी चाहिए। आप क्या सोचते हैं इस बारे में अपनी राय जरूर दें।